हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है Opportunity Cost. Opportunity Cost से ही आप समझ रहे हैं, इसके दो अगर पार्ट में डिवाइड किया जाए तो अपॉर्चुनिटी का होता है मतलब मौका और कॉस्ट का मतलब होता है कीमत। तो Opportunity Cost की जरा हम डेफिनेशन देखते हैं कि ये क्या कह रहा है। तो Opportunity Cost is an economic term that refer to the value of what you have to give up in order to choose something else. यानी अगर आपके पास बहुत सारे ऑफर आते हैं तो उनमें से एक ऑफर को एक्सेप्ट करके बाकी को आप छोड़ देते हैं, यानी गिव अप कर देते हैं, तो वो जो गिव अप किया हुआ मौका है उसे हम Opportunity Cost कहते हैं। Opportunity cost of an activity is equal to the value of next best alternative which is sacrifice or give up or foregone in choosing a given alternative. Same as it is, वही सेम टू सेम डेफिनेशन है कि अगर आपके पास एक से ज्यादा कोई ऑप्शन है, उस ऑप्शन में से कोई एक सेलेक्ट करते हो और दूसरे ऑप्शन को छोड़ देते हो, तो वो जो छोड़ने वाला ऑप्शन होता है उसे हम Opportunity Cost कहते हैं। यानी हमें मौका मिला था कि हम उस चीज को एक्सेप्ट कर सकें। अब यहाँ पे देखिए, value of a factor in its next best, जिसको हम बोलते हैं सेकंड बेस्ट, यानी हमें जो चूज किया वो हमारे लिए बेस्ट था, लेकिन उसके बाद वाला जो ऑप्शन था वो सेकंड बेस्ट था। Alternative use in called opportunity cost. Opportunity cost of any commodity is the amount of other good which has been given up in order to produce that commodity. इसके लिए सेक्रीफाइस करेंगे, तो जो सेक्रीफाइस करेंगे तो वो जो सेक्रीफाइस की हुई चीज होती है वो क्या होती है, Opportunity Cost. तो आपके पास ये चार ऑप्शन है, जो भी आपको अच्छा लगे आपको याद कीजिए, और जो समझ में आ जाए दैट्स याद तो याद करेंगे तो भूल जाएँगे, इसलिए आपको समझना ही होगा कि ये क्या होता है। अब फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पर ये गर्ल Opportunity Cost के बारे में क्या कहती है। इस गर्ल ने दो चीजें सोची, टी शर्ट एंड स्कर्ट दोनों ही है, लेकिन इसने स्कर्ट ली, तो फिर Opportunity Cost कौन सी थी, वो दूसरी वाली जो उसके पास मौका था कि वो उसको परचेज कर सकती है। गर्ल्स ने कहा since I did not buy the T shirt तो इट्स माय Opportunity Cost, जो इसने छोड़ दिया। अब नेक्स्ट ऑप्शन देखिए, हमारे पास एक पिक है Opportunity Cost के बारे में, ये क्या बोल रहा है, value of the next best alternative, यानी हमने जो सेलेक्ट किया वो तो बेस्ट है, और उसके बाद जो दूसरा जो हमने छोड़ दिया उसे नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव। अगर आपके पास दो ऑप्शन दिया जाए कि आपको किसी प्रोग्राम में जाना है, कॉन्सर्ट में जाना है, या आपको माउंट क्लाइंबिंग में जाना है, तो आप कहेंगे कंसर्ट बहुत रशी होता है, इसे हमें छोड़ रहे हैं, हमें तो माउंट क्लाइंबिंग में जाना है, तो माउंट क्लाइंबिंग आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। और सेकंड बेस्ट क्या था, अगर माउंट क्लाइंबिंग नहीं होता तो concern. Diagram में देखिए, डायग्राम में मैं Opportunity Cost का बता रहा हूँ कि आपके पास एक्स एंड वाई है, एक हमने एक्स कमोडिटी ले ली, एक हमने वाई कमोडिटी ले ली, ठीक है, और ये हमारा एक कर्व आ गया जिसे हम पीपीसी कर्व बोलते हैं। ए एंड बी है, यानी हमारा पीपीसी जो कर्व है वो ए एंड बी है, ए बी। तो देखिए हमने एक, अ, एक्स की तरफ एक वाई की तरफ हमने लिया, जिसको हम बोलते हैं X one and Y one. तो ये हमारा इधर हमने जो एक, अ, ग्राफ में हमने एक लाइन खींची वो एक्स वन है और वाई हमने ग्राफ लाइन खींची वो वाई वन है। अब सेम टू सेम हमने एक और लाइन खींची, तो देखिए जिसे हम बोलते हैं X two and Y two, ठीक है। तो देखिए हमारा अगर हमने इस पॉइंट में कोई प्रोडक्शन क्रिएट कर रहे हैं तो इसका मतलब वाई प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है और एक्स प्रोडक्शन कम हो रहा है। लेकिन हमने जैसे ही एक्स प्रोडक्शन को बढ़ाया तो हमें वाई प्रोडक्शन को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और वाई प्रोडक्शन क्या हो गया, डाउन हो गया। तो यहाँ पे देखिए जो आपने देखो ये हम प्रोडक्शन को ऊपर नीचे हम कर सकते हैं, यानी किसी प्रोडक्शन को घटा रहे हैं तो दूसरा प्रोडक्शन बढ़ रहा है, ठीक है, और कोई प्रोडक्शन बढ़ रहा है तो पहला वाला घट रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो घटने बढ़ने के बीच के जो मार्जिन को हम डेल्टा वाई कहते हैं, अगर वाई में घटा रहे, घट रहे हो और बढ़ रहे हो, ठीक है, इसे वाई मार्जिन कहते हैं। और या एक्स में हम किस जो घटने और बढ़ने के मार्जिन को डेल्टा एक्स कहते हैं। अब यहाँ पे जो ये साइन है, ठीक है, ये जो दिख रहा है एम और एन, यानी इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में जो आपके ये मेंशन हो रहा है, इसे हम Opportunity Cost कहते हैं कि हमने किस मौके को पाने के लिए किस मौके को छोड़ दिया, ठीक है। तो ये हमारा Opportunity Cost का साइन मेंशन कर रहा है। हम इसको घटा भी सकते हैं और हम इसको बढ़ा भी सकते हैं। अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में आइए, देखिए opportunity cost of producing more X, X one and X two is less of Y commodity Y one and Y two. Same to same वही है, अगर आप एक्स को बढ़ा रहे हो तो वाई को घटा रहे हो, और अगर वाई को बढ़ा रहे हो तो एक्स को घटा रहे हो। तो यानी आपकी जो अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है तो आप दूसरी अपॉर्चुनिटी को क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हो। याद रखना कि जब भी आप कोई चीज सेक्रीफाइस करते हो किसी ना किसी एलिमेंट के लिए तो करते हो, तो वो जो दो पॉइंट है, एक जि-, जिसके लिए आप सेक्रीफाइस कर रहे हो जिसने, और दूसरा जो आप पॉइंट मिल रहा है जिसके लिए आपने सेक्रीफाइस किया है, तो उन दोनों के बीच के जो गैप को क्या कहते हैं हम, Opportunity Cost. तो देखिए एम और एन ये आपके सामने शो कर रहा है Opportunity Cost को। जैसे हमने अभी बात की कि एक्स वन और एक्स टू को अगर इंक्रीज कर रहे हैं तो वाई वन वाई टू को डिक्रीज करना पड़ेगा, और अगर वाई वन और वाई टू को इंक्रीज कर रहे हैं तो एक्स वन एक्स टू को डिक्रीज करना पड़ेगा ही। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.